सन दो हजार तीन एक परिवार को देखा हमने स्कूटर पर पिता स्कूटर चला रहे थे एक छोटा सा बच्चा आगे खड़ा था और पीछे पत्नी ने बच्चे को गोद में लिया हुआ था अचानक सोचा की क्या होगा अगर ये फिसल कर गिर गए और ठीक यही हुआ भी इसी ने मुझे सोचने पर मजबूर किया स्कूटर को और सेफ कैसे बनाये जाए यही बात थी जिससे मुझे सस्ती कार बनाने का ख्याल आया जन्वरी दोहजार आठ कौन होता है मेगा आइकॉन दूर की सूच वाला वो शक्स जो मुनाफे से पहले लोगों को रखता है जिसके नाम के माइने हों उसूल और लोगों का भला रतन नवल टाटा आते हैं उन जमशेद जी टाटा के खांदान से जिन्हें भारती उद्द्योग का जनक कहा जाता है और जिन्होंने अठारसो सत्तर के दशक में विशाल टाटा समूह की बुनियाद रखी थी सौ से ज्यादा साल बाद रतन टाटा ने टाटा समूह का चैर्मन बन कर इसे कमपनियों के एक बहतरीन भारती समूह से दुनिया का विशाल उद्द्योग समूह बनाया आज इस भूतपूर्व चैर्मन को भारत के और शायद दुनिया के बहतरीन उद्योग पतियों, निवेशकों और समाज सेवियों में गिना जाता है आएए देखें कि कैसे ढाला उन्होंने अपनी तकदीर को सन उन्नी सो सैंतालीस ये बात आधी रात की उस घड़ी से पहले की है भारत के आजाद फिजा में सांस लेने से पहले की जब दस साल के टाटा को हालात का तमाशाई बना रहना गवारा ना हुआ टाटा हाउस से सामने आजाद मैदान दिखाई देता था जहां आज तक एक नहीं बलकि कई अंदोलन हुए थे एकदम सामने मैदान दिखाई देता था भीड को तितर बितर करने के लिए लोगों पर लाकी चार्ज होता दिखाई देता था ये काम ज्यादा तर पोलिस या फिर मिलिटरी पोलिस किया करती थी भीड के पास अकसर मोटर साइकल वगारा वैसे ही छोड़ दी जाती थी और हम स्कूली बच्चों के लिए कोई अनोखी बात नहीं थी पेट्रॉल टैंक खोल कर उसमें चीनी डाल देना क्योंकि हमें मालूम था कि अगर हम ऐसा करेंगे तो कुछ दूर चल कर एंजन सीज हो जाएगा उसमें शायद एक जांबाजी का एहसास होता था आजादी के आसपास की बात है मैं दस साल का था शायद अपने देश के लोगों के लिए एक जजबा तो महसूस होता ही था बच्चे थे पर आजादी पाने की इच्छा तो थी ही डाल को जैसे मोड़ दू पेड़ वैसा ही बड़ा होता है रतन टाटा की परवरिश उनकी दादी लेडी नवाजबाई टाटा ने की थी जो टाटा संस के बोर्ड में पहली लेडी डारेक्टर थी उनकी अपने पोते पर गहरी छाप पड़ी थी मेरे माथा पिता और दादी ही थी जिनकी वज़ा से पैसे और रुटबे का बे मतलब का दिखावा नहीं होता था बिलकुल नहीं तो कह सकते हैं कि जिसने असूलों और बड़पन का ऐसा नजरिया हम में पैदा किया वो मेरी दादी ही थी बच्पन के काफी दिन बिटाए थे मैंने उनके साथ उन्होंने जैसे मन में ये बैठा दिया था कि चाहे जो हो सबी हालात का बड़पन बनाए रखते हुए सामना करना है उन्होंने पूरी जिंदगी इस बात के लिए मना किया कि उन्हें शाही रुत्बा मिले या फिर वो अमीर कहलाएं या मशूर इंसान सच है कि वो हमीशा अपनी तरीकों पर चले जो रवायत के तोर पर मतलब भारत के सबसे बड़े उद्योग समुह के चैर्मिन से मिलना खाते हो मीडिया की तड़क भड़क से दूर तकरीबन सबसे अलग रहते होए मुझे लगता है समुह ने जो रास्ते चुने उनमें कुछ हद तक रतन टाटा का हाथ रहा है उन्हें भारत के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म विभूशन से नवाजा जा चुका है नमक से सौफ्टवेर तक कई कारोबारों के अगवाई करने वाले रतन टाटा ने विरासत में छोड़ी है समात सेवा जिसके बराबरी कुछ ही कारोबारी कर पाए है मुझे लगता है इसमें शक नहीं कि टाटा ज बीडियों से कारोबारी उसूलों पर चलते आ रहे हैं उनके यहां ऐसे पेशेवर लोग काम करते हैं जिने यह सिखाया गया है उनके यहां शानदार होटेल्स हैं, कमपनीज हैं जो काम्याब रही हैं और इसमें शक नहीं है कि सिर्फ रतन टाटा ही नहीं बलके उन से पहले जे आडी टाटा का इसमें बहुत बड़ा हाथ रहा है रतन टाटा के कमान समालने से पहले J.R.D. टाटा पचास से ज्यादा साल तक टाटा समोह के जैर्मन रहे हैं भारत के पहले लाइसेंस्ट पालेट और इंडियन एरलाइन्स की बुनियाद रखने वाले J.R.D. ने समूह की आमदनी 10 करोड से 5 अरब तक पहुँचा दी थी आखर जियाडी को कैसे लगा कि नौजवान टाटा उनके वारिस हो सकते हैं इसे समझने के लिए 1962 में लोटना होगा जब 25 साल के रतन टाटा समूह में काम करने वालों में से एक बने थे शुरू में मैं लोस अंजलिस में एक आर्किटेक्ट के आफिस में काम करता था काम अच्छा था अच्छे पैसे मिलते थे मैं वापस आया क्योंकि मेरी दाड़ी बीमार थी चार पांच साल बीमार रही फो तो मैं उनके पास रहने लगा वापस नहीं लोटा जे आर्डी ने मुझे कहा तुम ऐसे ही बैटे मत रहो थुड़ा काम से जुड़ो और मुझे टेलको में शौप फ्लोर पर लगा दिया गया मेरी नजर में ये वक्त की बर्बादी थी क्योंकि कुछ भी प्लैन के हिसाब से नहीं होता था तो मैंने खुद का ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाया मैन्यूफेक्चरिंग की तमाम स्टेजिस से गुजरते माटीरियल को देखा लेकिन कहीं न कहीं मेरे वो च्छे महीने सबसे टीमती रहे जो मैंने वहां बिदाए थे क्योंकि शॉप फ्लोर पर काम करते हुए मेरे और बगल के आदमी में किसी तरह का फर्क नहीं था कई साल बाद जब मैं टेलको का चेर्मेन बना तो ऐसा कोई मौका नहीं आया जब कोई मुझे बहका पाया हो क्योंकि मैं चीजों के बारे में जान चुका था वो साल मुझे बहुत ही याद आते हैं जब मेरा सीधे या किसी बहाने जे आड़ी से वास्ता रहा था जब वो मुझे परक रहे थे जोश और तनाव का मिला जुला एसास था जो वो मुझे कराते थे कंपनी में रतन टाटा के शुरुवाती साल मुझे किलों और मायूसियों से भरे हुए थे ऐसा ही वक्त था 1971 का जब उनको टाटा समुह की नैशनल रेडियो और इलेक्ट्रोनिक्स कंपनी ओफ इंडिया या नेलको में भेजा गया था नैलको में मैंने मुझे हालात से और सीखा हम मुनाफे में आ गए डिविडेंश दिये घाटे बिलकुल खत्म कर दिये लेकिन दिक्कत ये हुई कि नैलको टाटा पाउर कंपनी का हिस्सा बन गई और इसकी पहचान खत्म हो गई अब ये बिलकुल भी एक अलग कंपनी नहीं थी एक के बाद एक चुनोती आती गई जे आडी ने एमप्रेस मिल्स मेरे हाथ में देते हुए यही कहा था जाओ कंपनी को मुनाफे में लाओ और एमप्रेस मिल्स सच में मुनाफे में आई Empress Mills ने डिविडेंस दिये, लेकिन फिर textile industry के nationalized होने पर इसे nationalized कर दिया गया, तो ये हाथ से चली गई समोहु में अपना career बनाने में बहुत मुश्किल दौर से गुजरना पड़ा, रतन टाटा को उनके नाम में टाटा होने भर से सब आसानी से नहीं हो गया लेकिन रतन टाटा के लिए मुश्किल हालाद कोई नई चीज नहीं थे एक बार University of Cornell में architecture में graduation करते हुए उन्होंने एक बहुत बड़ी चुनोती का सामना किया था मैं college में था 17 साल का था, उस सुम्र में pilot का license लिया जा सकता था मगर मेरे जैसा आदमी बार बार किराय पर अकीले जहास लेना गवारा नहीं कर सकता था तो मैंने अपने classmate से flying पर साथ चलने की बात की मैं हमेशा तयार रहता था कि अगर कोई किराया बांट ले तो मैं उसे flying पर साथ ले जाऊ उडान का तजर्बा लेने की गरच से उस student ने उडान का मज़ा लेने के लिए तीन यात्रियों को तयार कर लिया लेकिन जहास का एक engine खराब हो गया और अचानक उनकी मस्ती थम गई पहले तो जहास बुरी तरह से कांपा फिर engine बंद हुआ और प्रोपेलर ने भी घूमना बंद कर दिया अब हम बिना engine के हवा में थे ऐसे में सोचना होता है कि नीचे कैसे उत्रा चाए पर मेरे साथ ही एकदम खामोश थे हमारे नीचे उत्रने तक किसी ने चूं तक नहीं की मुश्किल हालात में रास्ता बना लेने का हुनर शायद रतन टाटा में जन्म से ही रहा है वो हुनर जिसने आगे चलकर उनके करियर में आई शुरुआती चुनोतियों को पार खर पाने में उनकी मदद की थी एक हलके जहास का इंजिन खराब होना ऐसी चीज नहीं थी जिससे जहास गिर जाता आप कितनी उचाई पर हैं? उसके हिसाब से गलाइट करने का वक्त मिल जाता है इतना कि आप सही जगा देखकर आसानी से उतर सकते हैं कैसे भी हालात में दिमाग को ठंडा रखने की काबलियत बहुत अनोखी होती है बच्पन से ही वो चीजों को बैलेंस करना जानते हैं और ये चीजें जीवन में वो कभी भूले नहीं हर बड़ी दिखा ही नहीं सकते थे एंजिन गया तो एंजिन गया असी के दशक की शुरुआत में रतन टाटा को टाटा समूं में करीब 20 साल हो चुके थे एक मशहूर सरनेम के अलावा उनके पास दिखाने को खास कुछ भी नहीं था 44 साल के उमर में उन्हें उस टाटा इंडास्ट्रीज के जिमेदारी दी गई जो एक ऐसी शेल कंपनी थी जिसके हाथ में कुछ नहीं था जहां वो कारुबारी नाराज़गी से जूज रहे थे वहीं उन्हें खुद पर बीते एक सदमे से भी दूचार होना पड़ा उनकी मा को कैंसर हो गया सन 1983, न्यूयोग बड़ा मुश्किल वक्त था ये उनके लिए क्योंकि अपनी मा से बहुत लगाऊ था उन्हें वो सच में नहीं हो गए और हॉस्पिटल में कई महीने उनके साथ बिताए उनका दिमाग कई तरफ खींचता था उन्हें वो अपनी मा के साथ तो थे पर यहां पर क्या चल रहा था उसके भी पूरी जानकारी रखने की चिंता थी उन्हें कभी कभी लगता है हमारा सब खत्म हो रहा है हम में से ज्यादा तर इस टनाव से तूट जाते हैं लेकिन रतन टाटा जैसे कुछ लोग ऐसे वक्त को बहतर कल के ख्वाब देखने में लगाते हैं जब मेरी मा भी मार थी तब हॉस्पिटल में मेरे पास काफी वक्त होता था तो मैंने उस वक्त का इस्तेमाल टाटास के लिए स्ट्रटीजिक प्लैंस बनाने में किया मुझे लगता था कि हम उतना नहीं कर रहे हैं जितना हम टाटास में कर सकते हैं हम धुएं की चिमनियों वाली इंडस्ट्रीज पर ही ध्यान लगाए हुए हैं ना कि नई उभरती इंडस्ट्रीज जैसे इलेक्ट्रोनिक्स, मेडिसिन वगारा मेरा ख्याल है कि जब कोई बहुत ज्यादा तनाव में होता है जैसे वो थे अपनी मा को मरते देख रहे थे तो काम को छोड़ कर कोई और चीज उतने अच्छे से ध्यान नहीं बटाती तो उन्हों ने अपनी ताकत एक तरफ हमारी मा की देख भाल में लगाई हुई थी तो दूसरी तरफ वो अपने स्टाटेजिक प्लान पर काम कर रहे थे जिसे न जाने क्यों टाटा संस बोर्ड ने नकार दिया उस प्लैन का एक बड़ा हिस्सा समुह की मौजूदा कमपनियों को नई सिरेजे खड़ा करने की जरूरत को लेकर था जो ना सिर्फ तादाद में स्यादा थी बलकि जैसा मैंने कहा उनका एक दूसरे के कामों में दखल भी रहता था तो ऐसे में मौजूदा कमपनियों में अलग होने या कमपनियों के अपनी पहचान खोकर दूसरी कमपनियों में मिल जाने को लेकर एक हिचक थी लेकिन वो ऐसे इंसान है के जिन्हें अगर यकीन हो जाए कि ऐसा करना ठीक है तो वो उस फैसले पर कायम रहते हैं रतन टाटा का अपनी सोच पर पूरे भरोसे के साथ आगे बढ़ना ही शायद J.R.D. टाटा को पसंद आया और उन्होंने उन्हें अगले चैर्मन के तौर पर चुन्ने का ऐसा फैसला लिया जिससे बोड के कई सदस्य खुश नहीं थे तो अब वो ग्रूप चैर्मन बन गया है ऐसा करके क्या सिखाया उन्होंने कमपनियों को डुबो न और उनकी तकनीक और भालतों के खयालों का जिरून बहुत गड़बड करने वाले इंसान है वो आसान कामों को मुश्किल बना देते हैं काश जे जानते हों कि वो क्या कर रहे हैं मिस्टर जेहरडी टाटा लोगों को बड़ी जल्दी पहचान लेते थे बेशक जेहरडी को कारोबार की बनियादी चीजों से जूजने की उस इंसान की पहनी नजर और काबलियत बहुत ज्यादा पसंद आई होगी मैं तो कहूंगा काम के लिहाद से वो बहुत हद तक मेरे पिता जैसे बलकि उनसे बढ़ करते चाहे सला देना हो या आपकी उधासी दूर करने के लिए वक्त निकालने वगईरा की बात हो या ऐसा ही कुछ और कमपनी के लिए रतन टाटा के बनाए उम्मीदों भरे स्ट्रेटिजिक प्लान के लिए जरूरी था के भारत की एकनॉमिक पॉलिसीज में बदलाव हो जिसके लिए उन्होंने कदम मिलाए तेश के नए तरक्वी पसंद प्रधान मंत्री के साथ तब राजीव गांधी बने प्रधान मंत्री भारत कैसा होना चाहिए इसे लेकर उनकी सोच वही थी जिसका जिक्र उस प्लैन में था तो मैंने उन्हें बताया कि हम क्या क्या कर सकते हैं तो उनसे एक नजदीक ही बन गई 1991 में इधर रतन टाटा टाटा समूह के चैर्मन बने उधर बतकिस्मती से राजीव गांधी की हत्या हो गई नए भारत के सपने चकना चूर हो जाते कुर्सी सम्हालने बाले साथ न देते ऐसा लगा जैसे चारो तरफ धुंद छा गई हो भारत का भरोसा एक दम हिल गया डगमगाने लगा नरसिमा राओ मनमोहन सींग की जोड़ी ने किया ये के मुश्किलों से भरी एकॉनोमी की जड़ों को फोरण समाल लिया लिब्रलाइजेशन के जरिये और कारोबार के तमाम एहम मसलों को बढ़ावा देते हुए और बहुत सी कमपनियों को इस तरह शुरू करने की छूट देते हुए कि उन्हें लाइसेंस राज की उलजने न जेलनी पड़े जो उसमें बहुत थी और इसमें कोई शक नहीं जब ये हुआ तो कुछ लोग समझ गए कि ये बहुत आगे तत जाएगा और इससे कितना बड़ा बदलाव आएगा तो भरकर आई एक इंडस्ट्रियल फ्रीडम जिसने उन सालों में मेरे अंदर जबरदस्त जूश पैदा किया मेरे करियर में शायद वो साल सबसे ज्यादा ओसला जगाने वाले थे बहारत में कमपनियों के सबसे बड़े समूहों की अगवाई करते हुए उन्हें लगा कि समूहों की काम्याबी सब कमपनियों को एक ही नाम देने में है इस तरहे टाटा समूह को इसके पाँचवे जैमेन रतन टाटा ने एक ब्रैंड की पहचान दी कम्पनियों की इमेज अलग-अलग थी टॉमको का निशान हीरे जैसा दिखाई देता था किसी का निशान कोल था फोंस अलग-अलग थे लगता ही नहीं था कि वो एक ही समुह से जुड़ी थी तो हाँ हमने ब्रैंड को या ब्रैंड को बया करने वाली चीज़ को एक कर दिया समुह की री ब्रैंडिंग की पहल और भारत की बाजारों का उधारी करण शुरू होने पर रतन टाटा ने एक बड़ा एहम कदम उठाया उन्होंने उस वक्त के सबसे बड़े कमर्शल वेहकल मैनिफेक्चरर्ज टाटा मोटर्स में भारत की पहली स्वदेशी पैसंज कार बनाने का फैसला किया इंडि का नाम भी सोच लिया था क्योंकि ये कार थी इंडियन कार उस वक्त मैं गाड़ियों के पुर्जे बनाने वाली C.I.I. में गया और सवाल किया कि क्या हम एक पूरी तरह भारतिय कार बना सकते हैं कोई तयार नहीं हुआ साथ देने को ये सोच करके ऐसा होगा ही नहीं आप एक ट्रक कमपनी हैं कारों में आपके दिल्चस्पी की वज़ा क्या है दस साल के अंदर टाटा मोटर्स ने इंडिका प्लाटफॉर्म से अपनी दस लाखवी पैसंजर कार तयार की इंडिका पहली भारतिय कार बनी जो युनाइटिट किंडम में सिटी रोवर के नाम से बेची गई मेरा ख्याल है उसकी वज़ा से बारत में एक पूरी कार इंडिस्ट्री खड़ी हुई जो आज 30 लाख से ज्यादा कारें बनाती है कारों के लिए रतन टाटा के लगाव को देखते हुए टाटा मोटर्स जल्द ही नई सोच का उनका पसंदीदा जरिया बन गई उनका स्ट्रीडिजिक प्लान रंग लाया दूर की सोच वाले की जीत हुई थी अब बारी थी लोगों को कुछ देने वाले की सन दो हजार तीन एक परिवार को देखा हमने स्कूटर पर पिता स्कूटर चला रहे थे एक छोटा सा बच्चा आगे कड़ा था और पीछे पत्नी ने बच्चे को गोद में लिया हुआ था अचानक सोचा की क्या होगा अगर ये फिसल कर गिर गए और ठीक यही हुआ भी इसने मुझे सोचने पर मजबूर किया स्कूटर को और सेफ कैसे बनाया जा सकता है क्या बच्चों की तीन पईये की साइकल जैसा कुछ बनाया जा सकता है कुछ ऐसा जो फिसले नहीं क्या इसके चारों तरफ फ्रेम बनाया जा सकता है पहले सोचा गया बिना दरवाजों की कार के बारे में जिसमें प्लास्टिक के परदे लगे हूँ सोचा गया कि एक तीन पईये की कार बनाई जाए उससे लेकर कहा गया कि आधी कार नहीं बनाई जा सकती लोग किसी ऐसी चीज में नहीं बैटना चाहेंगे जो खूली हो, दिमाग में गुमता रहा कि ऐसी कार कैसे बनाई जाए जिसे आम लोग खरीद सके उन भारतियों को मोबिलिटी तक पहुचाना था जिनके लिए उसके बारे में सोचना भी बहुत ज़ादा मुश्किल था मुझे लगता है ये एक बड़ी एहन सोच थी इसके बाद जेनिवा के पत्रकार मुझसे पूछने लगे कार किस कीमत पर बेची जाएगी तो मैंने कहा हमारा मनना है कि ये एक लाख रुपए तक हो हमने उसी कीमत पर कार को बाजार में उतारा तो हमने उस कार की कीमत एक लाख के नीचे ही रखी जनवरी दो हजाराट देवियों और सचनों आज हम पेश कर रहे हैं एंजिनियर्स और डिजाइनर्स की नौजवान टूली की बनाई टाटा मोटर्स की नई कार एक आम लोगों की कार जिसका सब को इंतजार था दरसल हमने खलती की ये कहकर की नैनो देश की सबसे सस्ती कार है लोगों को इसे लेकर गर्व होने के बचाए शर्म का एहसास पैदा हुआ की हम महंगी कार नहीं खरीच सकते तो सबसे सस्ती कार सबसे कम पसंद वाली कार बन गई और लोग इसके पीछे का मकसद भूल गए शायद कहीं कोई भूल हुई उसमें लेकिन वो बड़ी सोच रखते थे वो सोचते रहते थे भारत में और क्या-क्या बदलाव किये जा सकते हैं लोगों के जिंदगियां बदलने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं मेरे खयाल से वो बहुत ही जस्बाती बिजनस लीडर है वो जो महसूस करते हैं वो बोलते हैं वो हारी काम को बहुत जिनून से करते हैं अच्छा कारोबारी नेता वही है जिसका मुश्किल वक्त से उबरने का खाका हमेशा तयार हो लेकिन कई हालात ऐसे होते हैं जिनका कोई अंदासा नहीं लगा सकता रतन टाटा भी नहीं 2008 में टाटा समुहू के मुंबई के सबसे मशुहूर होटेल ताज महल पैलेस पर एक जान लेवा आतंकवादी हमला हुआ ऐसा जिसने देश और रतन टाटा को आहत कर दिया किसी ने मुझे फोन करके बताया कि ताज में गोली बारी हुई है 26 नमबर 2008 मुंबई मैंने ताज के एक्सचेंज में फोन लगाया पर किसी ने फोन नहीं उठाया ये बहुत अजीब बात थी तो मैं अपनी कार से वहां गया पर चोखिदार ने मुझे लोबी में जाने से रोग दिया क्योंकि वहां गोलिया चल रही थी रतन टाटा ने मुझे फोन किया और उन्होंने ये बताया कि उन्हें ख़बर मिली है कि ताज में कुछ गड़बर हो गई है वहां गोलियां वगएरा चल रही है जो कि बड़ी अजीब चीज थी उस जैसी जगह के लिए मतलब ऐसे वक्त पर जब होटेल में करीब तीन सो महमान थे रेस्टोरेंट्स भरे हुए थे तमाम रेस्टोरेंट्स से लोगों को निकाल कर चेंबर्स में लाया गया स्टाफ को बहुत ही ज्यादा मुश्किल हुई निकालने के मास्टर प्लैन के बिना उन्होंने लोगों को हिफाज़त में पहुँचाया था लेकिन ये सब करते हुए उन में से कई मारे गए उस पूरे वाकर के दोरान वो ताज और ताज के मेनेजमेंट के साथ खड़े रहे थे उन्होंने यहां बाहर फुदपात पर पूरत तीन दिन और तीन रात बिताई थी जो हुआ उसके खत्म होने के बाद मिस्टर क्रिशन कुमार और मुझे मेन एंटरेंस से वासाबी रेस्टरेंट ले जाया गया आखरी गोली बारी उसी जगा पर हुई थी वहां दीवारों पर गोलियों के निशान थे कांच तूटे थे वाल पेपर वगएरा सब जले हुए थे और हम जब वहां गए तब बिजली नहीं थी उस नजारे को देखकर घबराहट सी हो रही थी कि ऐसा नहो कि अगले पल कहीं से कोई गोली चला दे ये भी ख्याल आया कि क्या गोली बारी सच में रुख गई है ये बहुत अच्छा वक्त तो नहीं था एक अजीब सी घबराहट थी दिमाग बड़ी मुश्किल से ये मानने को तयार हुआ की हमला सच में थम गया है हाला कि माहौल ऐसा सोचने की अजाज़त नहीं दे रहा था वो और मैं तमाम हॉस्पिटल्स में गए और वहां जाकर एक एक मरीज से मिले हमारे स्टाफ के कुछ लोग मारे गए थे वेटर्स, एसिस्टन मेनेजर्स, शेफ्स तब ये सोचा गया कि हमें खुद को सिर्फ ताज की और उन लोगों की ही चिंता नहीं करनी चाहिए जो सिर्फ ताज पर हमले की चपेट में आये थे छत्रपती, शिवाजे, टर्मिनस और कामा हॉस्पिटल के इलाखे वगरा में भी बहुत सारे लोग हैं जो वहां गोली बारी में मारे गए हैं तब हम लोगों के लगा कि हमें लोगों की मदद के लिए एक पब्लिक वेलफेर टरस्ट शुरू करना चाहिए और हमने इसकी शुरुआत की ताज से ऐसा सिर्फ मुंबई आतं की हमलों के वक्त नहीं हुआ था 1992-1993 में जब मुंबई में डंगे और खून खराबा हुआ था तब उस समय रतन टाटा ही थे जिन्होंने आधे पेज का आड़ देकर कहा था कि हम सब एक जुठों और शायद ये भी कि बॉमबे को हमें जलने नहीं देना है और शायद वो खुद श्री किशना कमिशन के सामने पेश हुए बताने के लिए कि किस तरह के दर्दनाख हालात उन्होंने देखे और अनुभव किये थी मैं जानती हूँ कि ये उनकी फित्रत में है कई मानों में मुझे बहुत फक्र होता है ताज जो कर पाया जो भी उन्होंने किया फक्र की ही बात थी हमने एक एक इंट करके इसे फिर से पहले से बेहतर बनाया काफी बेहतर हमने मारे गई लोगों के बच्चों की पढ़ाई की पूरी जिम्मेदारी ली उनकी रेटायरमेंट की उमर तक की तंखा का पूरा भुकतान किया गया और फक्र की बात है कि हम ये सब कर पाए रतन टाटा भारत की सबसे बड़े कारोबारी समूह को दुनिया के नक्षे पर लाना चाहते थे इससे शुरुआत हुई दूसरे देशों की कंपनियों को समूह में जोडने के जाबास कदम की सबसे पहले आई टेटली थी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा टीब राप फिर लिये गए सिंगापॉर और थाइलेंड के सबसे बड़े स्टील और स्टील उत्पाद निर्माता जिसने टाटा स्टील की ग्लोबल रैंकिंग एकदम से 56 से 28 पर पहुँचा दी और टाटा मोटर्स के जरिये समूह गर्त में जाती एक जानी मानी ब्रिटिश कंपनी को मुनाफ़ा देने वाली कंपनी बनने वाला था जेलार को लेना और कमाल का बदलाव करते हुए उसे इंटरनेशनल ब्रैंड बनाना इसने भी टाटा मोटर्स को दुनिया में एक बिलकुल अलग ही लीग में पहुचा दिया हमने कमपनी खरीदी और तब ही यूरोप की एकोनोमी गिर गई बाहर से लगा जैसे हमने एक बहुत गलत ख़दम उठा लिया है हमने कमपनी को खरीदने में जितना पैसा लगाया था उससे ज्यादा तो उसमें लगा दिया था पर आखिर राहत मिली क्योंकि बाजार के दोबारा खुलने और फिर से पट्री पर आने पर दो प्रोड़क्स की बजाए हम चार-पांच नए प्रोड़क्स के साथ सामने आए पहले से भी कहीं ज्यादा बेतर होकर इससे जैगवार और लैंड रोवर को फिर से खड़ा करने में मदद मिली आज टाटा समूह 19 यॉरपिय कमपनियों का मालिक है जिनमें सिर्फ यॉरप में ही 60,000 से ज्यादा लोग काम करते हैं रतन टाटा की चैमन्शिप में आमदनी 1991 में 10 अरब डॉलर से 2012 में 100 अरब डॉलर तक जा पहुँची थी बावजूद इसके जजबाती कारोबारी रतन नवल टाटा की बुनियादी सोच दूसरे की भलाई ही रही यानि बिना गरज लोगों के भले की चिंता करना आपको समुहों की शुरुआत पर नजर डालनी होगी मेरी नजर में जमशेच जी टाटा सिर्फ कारोबारी नेता और सिर्फ कारोबारी अगुआ नहीं थे वो देश को खड़ा करने वाले थे मैं तो कहूंगे कि टाटा समुहों ने जिस तरह से खुद को बनाया है और यह कि समुहों की लगाम असल में ट्रस्ट के पास है वही है डी अने टाटा समुहों की शुर्वात ही जनसेवा से हुए थी जैसा हम सब जानते हैं, वो बदले में समाज को कुछ देना चाते थे आज जो परिवार मालिक है, जो भी टाटा वहाँ है, वो कमपनी के मालिक नहीं है हो सकता है, हर कमपनी में उनका एक फिसदी हिस्सा ही हो रतन टाटा ने किया ये कि लोगों के बहलाई के ट्रस्त को सेवा के अपने मकसद को पूरा करने के लिए और आगे बढ़ने का मौक़ा दिया है असल में कारोबार के साथ लोगों के बहलाई काम उतने सामने नहीं आय تھی उस वक्त व्यक्तिकत दिकतों को दूर करने वाली बात ज्यादा रही थी मतलब किसी को आपरेशन के लिए पैसा चाहिए या फिर कैंसर हॉस्पिटल था कैंसर के इराज के लिए या बुनियादी रिसर्च के लिए अब इसमें एक बदलाव आया है ज्यादा बड़े प्रोजेक्ट साथ में लिये जा रहे हैं और उन प्रोजेक्ट से जुड़ा जा रहा है सिर्फ ये नहीं की पैसा दिया और जिम्मेदारी पूरी हुई टाटा की जो चवी है वो लोगों को अच्छे से याद है एक शानदार उसूलों पर चलने वाली कमपनी एक घज़त की कमपनी के तौर पर एक ऐसी कमपनी जिसमें खुद को बढ़ाते हुए अपने यहां काम करने वालों और स्टाफ की काफी चिंता की है 2012 में 75 साल के रतन टाटा ने टाटा की समूह की देखरे के काम से ओफिशली रेटायर्मन्ट ले लिया फिर भी अपनी शोहरत के बूते पर बैठे नहीं रहे जानने की इच्छा और बेताबी ने उन्हें आगे बढ़ाय रखा मैं चीजों को खोलने और उन्हें वापस ना लगा पाने के लिए बद्राम था मुझे याद है बच्पन में मैं इसी उधेर बुन में लगा रहता था कि जिपर बंद कैसे हो जाता है और मेरे पिता मेरे उपर खुसा करते कहते कि इस तरह की फुजूल चीजों में दिमाग मारना बंद करो लेकिन मुझे याद है कि जिपर को मैगनिफाइंग ग्लास से देखता था कि कैसे इस तरफ चलाओ तो ये आपस में मिल जाता है और इस तरफ अलग हो जाता है वो आज भी कुछ न कुछ सीखते रहना चाहते है मैं जब भी अपने कारोबार के किसी पहलो के बारे में बात करता हूँ वो किसी बात को ऐसे ही नहीं सुनते हैं हर बात को ध्यान से सुनके सवाल पूछते हैं आप उनको कभी भी खाली बैठे हुई नहीं देखेंगे हमेशा नया सोचते हैं जानने की कोशिश करते हैं कि चीजे काम कैसे करती हैं और क्या होगा अगर ये कदम उठाया जाये तो स्नाप डील के कुनाल बहल जैसे तीस से ज्यादा अंत्रोप्रोनेयोस का रतन टाटा ने होसला बढ़ाया है इन नौजवान पाउंडर्स को जूश देते और रास्ता देखाते हुए वो उनसे कुछ सीखने की कोशिश करते हैं पलट कर देखू तो ऐसे कई मोखे आये जब मेरे पास एक सोच तो थी पर लोगों ने मेरी सुनी नहीं मेरी हिम्मत दोड़ी तो मुझे तो ये बहुत ही अच्छा लगता है अच्छे नौजवान दिमागों के साथ होने और उनसे बात करने में ये एहसास सच में खुशी का है उनके बहुत से आईडियाज बहुत ज्यादा ही कमाल के हैं और कुछ लोगों को तो वो दुमिया के परे और हैरत अंगेज तक लगते हैं लेकिन मुझे लगता है कि वो लीक से अलग हटके सोचते हैं कोई ऐसा जो चलन को चुनोती देना चाहता है पुलीस वाले की मोटर साइकल में चीनी डालने वाला लड़का वो अगुआ जिसने भारत को इसकी सबसे सस्ती कार दी दूर की सोच रखते हुए देश की सबसे भरोसिमन ब्रांच में से एक को जोडने और दुनिया भर में पहुँचाने वाले और मौका ना होने पर भी वहां उन्हें पैदा करने वाले कभी न रुकने वाले जन सेवक रतन टाटा ने जो बिंदास और घजब के रास्ते चुने उससे उनकी जिन्दगी एक सवाल में बया हो जाती है कि आप सिर्फ इसलिए अपने आखरी सो रुपए या हजार रुपए किसी ऐसे इंसान को देंगे जिससे आप कभी नहीं मिले क्योंकि उसमें जो कहा वो बात आपके दिल में उतर गई या उससे दूर चले जाएंगे और बाद में अंदर से आवाज आये कि मुझे इस तरह चले नहीं जाना चाहिए था ये आदमी बहरुसा करने लाइक था और शायद इसी वजहे से भारत और दुनिया भर की तमाम पीडिया रतन नवल ठाटा को हसरत भरी निगाहों से देखती है ये है वो मेगा आइकॉन जिसने अपने पंक फैलाए लोगों के भले के लिए